अलो प्रेंस मेरे कीचैन में स्वागत है आज मैं बनाओंगे मुमस की लाल तीखी चटने उसके लिए हमने 10-15 लाल मिर्चिया लिया है इसका डंडी निकाल दिया है गैस पे पानी गरहा देंगे पानी गरम हो चुका है तो हम मिर्ची को इसके अंदर थोड़ा से डाल देंगे हमने तीन टामाटर लिया है तो हम टामाटर को भी इसके अंदर उबालने के लिए टाल देंगे हैं टामाटर को इतना ही उबालना है अब हम गैस को बंद कर देंगे कि टमाटर हमारा उबल छोका है आप देख सकते हैं इस तरह से टमाटर को उबलना है जिसे छिलका निकल सके तो हमारा छिलका निकलने लाइक इस तरह से उबल छोका है तो अब हम गैस बंद कर देंगे मिर्ची को हम मिक्सी के जार में डाल देंगे आप देख सकते हैं टामाटर के छिलका कितना असानी से निकल जा रहा है इस तरह से छिलका को निकाल के हम मिक्सी के जार में पेश्ट बना लेंगे एक चम मस्ट डालेंगे रिफाइन एक जीरा लहसुन अद्रक इसे ज़्यादा फ्राई नहीं करेंगे कच्चा पर बिंदूर करने तक फ्राई करना है टामाटर का जो हमने पेश्ट बना के रज दिया है पेश्ट को हम इसमें पपने के लिए डाल देंगे में प्रेम करके थोड़ा सा हमने दरदरा पीसा था ज़्यादा पेश्ट नहीं बनाया था स्वाद अनुसर नमक एक चमज सककर बैलेंस बनाने के लिए सककर डाले हैं एक चमज डालेंगे सोवा सोस बीनेकर आप चाहे तो निम्बू का रस डाल सकते हैं तीकी चटपटी मुमस की चटनी बन के तयार हो चुका है आप देख सकते हैं कितनी गारी है मुस की चटनी बनाने की रेसिपी आपको पसंद आई हो तो मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सेर कीजिए, सस्क्राइब कीजिए और अपने किसम में जरूर ट्राय केजिए धन्यबाद